नमस्कार साथियों, Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज का सेशन रहेगा साथियों Rajasthan GK के 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चनों का। इस सेशन में साथियों Rajasthan GK के 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखेंगे। ये सभी क्वेश्चन साथियों पुराने एग्जाम में आए हुए होंगे। सेशन को पूरा देखिएगा साथियों, काफी उपयोगी रहेंगे आपके लिए। 25 परसेंट दस मिनट की क्लास होगी साथियों और 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो पुराने एग्जाम में आए हुए हैं वो आपको मिल जाएंगे। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर साथियों डेली आपको 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन मिलते हैं, तो इसलिए सब्सक्राइब कर लीजिएगा और डेली 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखेंगे तो आपका रिवीजन भी हो जाएगा और आपको ये भी पता चल जाएगा कि एग्जाम में किस प्रकार के क्वेश्चन है जो पूछे जा रहे हैं। तो शुरुआत करेंगे साथियों सेशन की। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, कपड़ों पर चित्रित नाथ द्वारा शैली की पेंटिंग्स को को समानता कहा जाता है। आपसे पूछा गया है कि कपड़ों पर जो चित्रित नाथ द्वारा शैली है उसकी पेंटिंग्स को किसके समान कहा जाता है? तो आंसर हो जाएगा पिछवाई के समान कहा जाता है। किसके समान कहा जाता है? तो आंसर हो जाएगा पिछवाई। किसके समान है? तो आंसर हो जाएगा पिछवाई के समान इसको माना जाता है। पुराने एग्जाम के क्वेश्चन करने से ये होता है साथियों, अपने को ये पता चल जाता है कि यहाँ से क्वेश्चन है जो एग्जामिनर पूछ रहा है। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। नाथ द्वारा में श्री नाथ जी की प्रतिमा के पीछे सजावट के लिए प्रयुक्त चित्रित पर्दा क्या कहलाता है? ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछा गया है कि नाथ द्वारा में श्री नाथ जी की प्रतिमा के पीछे सजावट के लिए जो पर्दा लगा होता है उसको हम क्या कहते हैं? तो उसको पिछवाई कहा जाता है। क्या कहा जाता है? उसको पिछवाई कहा जाता है। इंपॉर्टेंट है साथियों। अगला क्वेश्चन है, पिछवाई चित्रण का मुख्य विषय क्या है? पिछवाई जो चित्रण है उसका मुख्य विषय क्या है? तो आंसर हो जाएगा श्री कृष्ण लीला है। क्या है प्रमुख विषय? श्री कृष्ण लीला है। आगे बढ़ेंगे साथियों, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, राजस्थानी विचारधारा के चित्रकला का आरंभिक मुख्य केंद्र क्या था? राजस्थानी विचारधारा के चित्रकला का आरंभिक मुख्य केंद्र क्या था? तो आंसर है बूंदी। आज में पूछा गया है राजस्थानी विचारधारा के चित्रकला का आरंभिक मुख्य केंद्र कौन सा था? तो आंसर हो जाएगा बूंदी था। आगे बढ़ेंगे साथियों, अगला क्वेश्चन जो काफी एग्जाम में लगातार है पूछा जा रहा है। आपसे पूछा गया है दुगारी किले की चित्रकला किससे संबंधित है? तो आंसर हो जाएगा बूंदी शैली से। दुगारी किले की चित्रकला किससे संबंधित है? तो आंसर हो जाएगा बूंदी शैली से यह संबंधित है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, कोटा के किस शासक के काल को कोटा स्कूल की चित्र शैली का उत्कृष्ट काल है माना जाता है? तो आंसर हो जाएगा महाराव उमेद सिंह प्रथम। आंसर क्या होगा? महाराव उमेद सिंह प्रथम। साथियों जो एग्जाम होते हैं उसमें साथियों जो चित्र शैली है उसका स्वर्ण काल कौन सा युग रहा, कौन सी युग में कौन सा शासक था, इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यानी स्वर्ण काल रहा था उस समय कौन सा शासक था, और चित्रकारों के नाम दिए दे दिए जाते हैं, पूछ लेते हैं बीकानेर से संबंधित है, मारवाड़ से संबंधित है, बूंदी से है या कोटा से है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन ज्यादा पूछे जा रहे हैं। आपसे पूछा है कोटा के किस शासक के काल को कोटा स्कूल की चित्र शैली का उत्कृष्ट काल माना जाता है? आंसर हो जाएगा महाराव उमेद सिंह प्रथम। अगला क्वेश्चन है कोटा चित्रकारी शैली की विषय वस्तु मुख्यतः क्या थी? तो शिकार के दृश्य थे। आपसे पूछा है जो कोटा चित्रकारी शैली है उसकी विषय वस्तु कौन सी थी? आंसर हो जाएगा शिकार के दृश्य थी। ये इंपॉर्टेंट है साथियों, पूछा जा सकता है। क्या थी? शिकार के दृश्य। किस राजपूत चित्रकला शैली में नारियों और रानियों को शिकार करते हुए चित्रित किया गया है? तो आंसर हो जाएगा कोटा। यानी कौन सी चित्र शैली है जिसमें नारियों और रानियों को शिकार करते हुए चित्रित किया गया है? तो आंसर हो जाएगा कोटा शैली। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है कोटा के किस शासक काल से शिकार के दृश्य कोटा चित्र शैली की विशेषता बन गई? यानी आपसे पूछा है कोटा के किस शासक के काल से शिकार के दृश्य कोटा चित्र शैली की विशेषता बन गए? तो आंसर होगा उमेद सिंह प्रथम के समय। आंसर क्या होगा? उमेद सिंह प्रथम के समय से साथियों कोटा चित्र शैली के अंदर शिकार के दृश्य हैं जो उनकी प्रमुख विशेषता बन गए थे इस शैली की। अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान में भित्ति चित्रों को चिरकाल तक जीवित रखने के लिए एक आलेखन पत्ती है जिसे कहा जाता है RAS. फर्स्ट ग्रेड के एग्जाम में यह क्वेश्चन पूछा जा चुका है। क्या कहा जाता है? RAS कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, दोबारा भी रिपीट हो सकता है। राजस्थान के अंदर भित्ति चित्रों को चिरकाल तक जीवित रखने के लिए एक आलेखन पत्ती जिसे क्या कहा जाता है? RAS कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है साथियों, इस क्वेश्चन और ऊपर वाले में थोड़ा फर्क है। राजस्थान में भित्ति चित्रों को चिरकाल तक जीवित रखने के लिए एक आलेखन पत्ती है जिसे शेखावाटी, वो तो पूरे राजस्थान की बात आ गई, क्या कहा जाता है, और शेखावाटी के अंदर उसको क्या कहा जाता है? पाणा कहा जाता है, पाणा, पणा, पणा कहा जाता है। यानी शेखावाटी के अंदर क्या कहा जाता है? पणा कहा जाता है साथियों। अगला क्वेश्चन है गोपाल उदय हुक्मा जीवन चित्रकला की किस शैली से संबंधित है? आपसे पूछा है गोपाल उदय हुक्मा और जीवन चित्रकला की किस शैली से संबंधित हैं, तो ये किससे संबंधित हैं? आमेर जयपुर की चित्रकला शैली से संबंधित हैं। अब ये देखिए साथियों, मैंने कहा था ना चित्रकारों का संबंध पूछते हैं, उसी प्रकार की क्वेश्चन है आपके सामने है। आपसे पूछा है त्रिलोक हीरानंद साहिबराम मोहम्मद साहब किस देशी रियासत के चित्रकार थे? तो आंसर है जयपुर के। किसके थे? तो आंसर हो जाएगा जयपुर रियासत के थे। किसके थे? जयपुर रियासत के थे। अगला क्वेश्चन है, चित्रकार साहिबराम किस चित्र शैली से संबंधित है? चित्रकार साहिबराम किस चित्र शैली से संबंधित है? तो आंसर हो जाएगा जयपुर से है। किससे संबंधित है? तो आंसर हो जाएगा जयपुर से है। अगला क्वेश्चन था, चित्रकार मोहम्मद शाह जिन्होंने भगवान कृष्ण का चित्रांकन अपने चित्रों में किया संबंधित है, वो भी किससे संबंधित हैं? आंसर हो जाएगा जयपुर से हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सी चित्रकला शैली मुगल चित्रकला से सर्वाधिक प्रभावित हुई? कौन सी चित्रकला शैली है जो मुगल चित्र शैली से सबसे ज्यादा प्रभावित हुई? तो आंसर हो जाएगा जयपुर शैली। अगला क्वेश्चन है, जयपुर चित्रकला शैली का स्वर्णिम काल किस शासक के काल को माना जाता है? मैंने कहा था ना, शैली का स्वर्णिम काल किस शासक के काल को माना जाता है, इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब आपसे पूछा है जयपुर चित्रकला शैली का स्वर्णिम काल किस शासक के काल को माना जाता है? तो आंसर है प्रताप सिंह के काल को। किसके? तो आंसर हो जाएगा प्रताप सिंह के काल को माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, चित्रकार जो अपने आदमकद व्यक्ति चित्रों के लिए जाने जाते हैं, तो आंसर होगा जयपुर का साहिबराम। कौन जाना जाता है? तो आंसर हो जाएगा जयपुर का साहिबराम, साहिबराम जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, मौजमाबाद की चित्रकला शैली का केंद्र था? मौजमाबाद है जो किस चित्रकला शैली का केंद्र था? तो साथियों आंसर होगा जोधपुर का था। किसका था? जोधपुर का था। प्रसिद्ध चित्रकृति ढोला मारू की शैली कौन सी है? तो आंसर है जोधपुर है। ये तो आपको ही पता है कौन सी होगी, ढोला मारू की, तो आंसर हो जाएगा जोधपुर है। अगला क्वेश्चन है, किस शैली में चमकीले पीले रंग और लाख के लाल रंग की प्रधानता देखी जाती है? आपसे पूछा गया है कि किस शैली में चमकीले पीले रंग और लाख के लाल रंग की प्रधानता देखी जाती है, तो आंसर हो जाएगा मारवाड़। आंसर क्या होगा? मारवाड़ होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, पूछा जा सकता है आपसे। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, मारवाड़ शैली में निर्मित रागमाला चित्रावली, मारवाड़ शैली में निर्मित रागमाला चित्रावली 1623 ईस्वी का चित्रांकन किसने किया था? तो आंसर है वीर जी ने किया था। किसने किया था? तो आंसर हो जाएगा वीर जी के द्वारा किया गया था। इंपॉर्टेंट है साथियों, पूछा जा सकता है आपसे। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की पेंटिंग रागो रानी का सचित्र व्याख्या किसमें है? तो आंसर है रागमाला के अंदर है। किसके अंदर है? आंसर होगा रागमाला के अंदर है। अगला क्वेश्चन है, रामानाथा छज्जू और सेफू चित्रकला की किस शैली से संबंधित चित्रकार हैं? तो आंसर है जोधपुर। रामानाथा छज्जू और सेफू चित्रकला की किस शैली से संबंधित चित्रकार हैं? तो आंसर होगा जोधपुर से। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, कौन सी चित्र शैली पंच पंचतंत्र चित्रांकन के लिए जानी जाती है? तो आंसर हो जाएगा मारवाड़। आपसे पूछा है कौन सी चित्रशैली पंचतंत्र चित्रांकन के लिए जानी जाती है? तो आंसर हो जाएगा मारवाड़। आंसर क्या होगा? मारवाड़ इसका आंसर रहेगा। तो साथियों, मैंने इस सेशन में आपके साथ महत्वपूर्ण जो Rajasthan GK के 25 क्वेश्चन थे, पुराने एग्जाम में आए हुए थे, सिर्फ 10 मिनट में मैंने आपके साथ शेयर किया है। आपको ये सेशन पसंद आया है तो इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक व सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों में भी इसे जरूर शेयर कीजिएगा। धन्यवाद साथियों।